Good evening friends, welcome again. आज बात करते हैं Crohn's disease को कैसे पता करना है, कौन से टेस्ट उपलब्ध हैं या किन जांचों से ये पता चलता है कि किसी व्यक्ति को Crohn's disease है कि नहीं, या ऐसा कह सकते हैं कि inflammatory bowel disease है कि नहीं या अल्सरेटिव कोलाइटिस है कि नहीं। Inflammatory bowel disease मतलब Crohn's disease and ulcerative colitis, ये दो बीमारियां हैं, दोनों का कारण लगभग एक जैसे है, इलाज भी लगभग एक जैसे है, लक्षण में बस थोड़ा सा अंतर है। तो Crohn's disease किसी को है कि नहीं है वो कैसे पता किया जाए, किन जांचों से पता होगा। अगर किसी को Crohn's disease होता है तो उसमें जो लक्षण आते हैं वो डाइजेशन से संबंधित आते हैं, जैसे कि दर्द होना पेट में, इसके अलावा मरोड़ होना, दस्त लगना, स्टूल में खून आ सकता है, इस तरह की समस्या आती है, गैस बनना, पेट फूलना। अब ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिसमें इस तरह के लक्षण आते हैं। काफ़ी तरह की बीमारियां होती हैं, कुछ इन्फ्लेमेटरी हैं, कुछ नॉन इन्फ्लेमेटरी हैं, कुछ में ऑटो एंटीबॉडी बनती है, कई बार कैंसर के कारण हो सकता है, अल्सर के कारण हो सकता है, ऑब्स्ट्रक्शन के कारण हो सकता है, दवाइयों के साइड इफेक्ट के कारण हो सकता है। तो काफ़ी तरह की समस्याएं हैं जिसमें ये लक्षण आ सकते हैं। तो किसी व्यक्ति को Crohn's disease है कि नहीं है ये कैसे पता किया जाए? आपको ये समझना है कि ये पता करना कई बार काफ़ी टफ रहता है, मतलब काफ़ी दिनों बाद जाके डायग्नोसिस बनती है, क्योंकि अपने पास कोई भी ऐसा क्लियर कट टेस्ट नहीं है जिसको कराने के बाद बताया जा सके कि Crohn's disease हो गया। स्पेशली मैं ब्लड की बात कर रहा हूँ, वैसे तो टेस्ट हैं अपने पास जिनकी अभी बात करेंगे अपन, लेकिन ब्लड में कोई भी एक ऐसा टेस्ट नहीं है जिसको कराने से ये बोल दिया जाए हंड्रेड परसेंट केस में कि ये Crohn's disease ही है, दूसरी और कोई बीमारी नहीं है। तो इसके लिए जो टेस्ट रिकमेंड करे जाते हैं वो जो सबसे इम्पोर्टेंट टेस्ट है कि जो आंत है उसके अंदर या डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर कैमरे से देखना, मतलब Endoscopy की जांच करना, कैमरा डाल के और उसके अंदर देखना जिसमें अल्सर मिलता है, सूजन मिलती है, अल्सर दिख जाता है। अगर बड़ी आंत में देखना है, कोलन में या सिग्माइड कोलन में देखना है तो Colonoscopy है या सिग्माइडोस्कोपी है। ऊपर की तरफ देखना है आंत में तो उसके लिए Endoscopy है, एक कैप्सूल Endoscopy होती है। बेसिकली आंत में अलग अलग तरीके की टेक्निक्स है जिससे आंत के अंदर झांका जा सकता है। तो एक तो Endoscopy हो गई और दूसरा एक टेस्ट होता है बायोप्सी का, मतलब आंत के जिस हिस्से में छाले पड़े हैं, घाव है, सूजन है, परफोरेशन है, उस हिस्से से टुकड़ा ले लिया जाए और उसकी जांच की जाए। उसकी जांच करने में आंत के अंदर ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन रहता है, Crohn's disease है कि नहीं या inflammatory bowel disease है कि नहीं या अल्सरेटिव कोलाइटिस है कि नहीं, वो बायोप्सी में अच्छे से दिख जाता है। तो Endoscopy और बायोप्सी ये दो काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं जिससे पता किया जा सकता है या पता करने में सहायता होती है कि किसी को Crohn's disease है कि नहीं। हंड्रेड परसेंट केस में डायग्नोसिस बनाने में तब भी दिक्कत आती है। इसके अलावा पेशेंट का लक्षण भी महत्वपूर्ण है, लक्षण को भी समझा जाता है, हिस्ट्री लेके पूछा जाता है कि मरीज को ये बीमारी कैसे कैसे आई है, कितने कितने दिनों में इनको ये सारी समस्या हुई है। तो ये Endoscopy की जांच और बायोप्सी की जांच हो गई। इसके अलावा Blood Test की बात करें कि खून में ऐसी कौन सी जांचें हैं जो कराई जा सकती हैं Crohn's disease में, तो इसमें दो महत्वपूर्ण जांचें हैं। एक तो होती है pANCA test, जो कि एंटीबॉडी या ऑटोइम्यून बीमारी है कि नहीं वो देखने के लिए की जाती है। तो pANCA test है, अगर ये नेगेटिव आ गया इसका मतलब है कि क्रोन्स डिजीज़ नहीं है। और एक दूसरा ब्लड में जो टेस्ट कराया जाता है वो है A S C A I G A test या A S C A I G G test. ये जो एक टेस्ट है इससे पता चल सकता है या लगभग 80% लोगों में ये पॉजिटिव आता है। तो अगर किसी को A S C A I G G test positive आ रहा है किसी व्यक्ति के अंदर ब्लड में, तो इसका मतलब है कि 80% चांस है कि उनको ये क्रोन्स डिजीज़ होगा। इसलिए मैंने बोला कि कोई भी ऐसा एक टेस्ट नहीं है जिससे ये बोला जाए 100% केस में कि क्रोन्स डिजीज़ ही है, लेकिन ये ब्लड में A S C A test हो गया और pANCA test है, ये दोनों मिला के काफ़ी हद तक समझने में मदद मिलती है। इसके अलावा एक स्टूल में टेस्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं Fecal Calprotectin test, इससे भी मदद मिलती है। बेसिकली ये जब भी इन्फ्लेमेशन होता है, आंत के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है, तब इसका लेवल बढ़ जाता है, कैलप्रोटेक्टिन का लेवल बढ़ जाता है। तो किसी भी तरह की इन्फ्लेमेटरी लीजन हो आंत में, उसमें ये बढ़ जाता है। तो इससे भी थोड़ा मदद मिलती है कि किसी को क्रोन्स डिजीज़ है कि नहीं है। इसके अलावा क्रोन्स डिजीज़ के जो भी कॉम्प्लिकेशन होते हैं, इससे जो समस्याएं हैं जैसे कि ऑब्स्ट्रक्शन होना या परफोरेशन हो जाना, फिस्टुला बन जाना, उसके लिए CT scan की जांच है या एक्सरे की जांच है, इनसे भी काफ़ी हद तक मदद मिलती है या इन जांचों से भी मदद मिलती है डायग्नोसिस बनाने में और कॉम्प्लिकेशन को भी देखने में। तो किसी को क्रोन्स डिजीज़ है कि नहीं, इसके लिए लक्षण देखना है पेशेंट का, और इसके साथ में काफ़ी सारे टेस्ट हैं। Endoscopy, Biopsy की जांच है, ब्लड में टेस्ट है, CT scan है, एक्सरे है, एमआरआई है और स्टूल में Fecal Calprotectin test है। ये सारे कराने के बाद डायग्नोसिस बनती है। तो इसको डायग्नोज करना काफ़ी टफ पड़ता है, इसलिए कई बार क्रोन्स डिजीज़ की डायग्नोसिस बहुत ही लेट बनती है। तब बनती है जब बीमारी ज़्यादा सीवियर अवस्था में हो जाती है, पेशेंट को काफ़ी सारी तकलीफ़ हो जाती है। तो कैसे करना है इसकी डायग्नोसिस आप समझ गए होंगे, या क्या टेस्ट कराए जाते हैं आप समझ गए होंगे। Thank you.